So guys welcome welcome back to another video. तो यार थंबनेल और टाइटल तो आपने देख ही लिया होगा। तो, तो यार वीडियो में बात करने वाले हैं SNIPER के बारे में, क्योंकि यार देखो SNIPER चलाना इतना आसान तो नहीं, पर मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाला हूँ और तीन चार कुछ पॉइंट बताने वाला हूँ। उनको अगर आप ध्यान में रखते हो तो आप SNIPER को जल्दी से मास्टर कर लोगे और मे भी आप बहुत ज़्यादा अच्छी स्नाइपिंग करने भी लग सकते हो। सो यार बढ़ते हैं यार वीडियो की तरफ में without wasting any more time, let's get started. पहले पॉइंट में बात करने वाले एम का ऑन पॉइंट ना खुलना। जैसे कि आप इस क्लिप में देख ही रहोगे मेरा एम खुलता है यहाँ पर, बंदा था यहाँ पर। अब सोचो अगर गाइस ये बंदा मेरे पे थोड़ा सा एम करके देख रहा होता तो मेरा क्या हाल होता, क्योंकि मेरा पिंग हाई था तो भी मैं इसको सही से विजिबल नहीं हो रहा हूँ और ये मुझे इजीली भी मार सकता था, पर पता नहीं यार मेरा पिंग के इशू की वजह से मैं बच जाता हूँ, पर ऐसा हर बार नहीं होता। तो जिस चांस में आप मर ही जाओगे अगर आप इस तरह की गलती करते हो। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए चलते फटाफट से ट्रेनिंग ग्राउंड में समझा देता हूँ इस चीज़ को कैसे ठीक करना है। ये मिस्टेक दोबारा नहीं होने वाली अगर आप इस चीज़ की ढंग से प्रैक्टिस कर लेते हो। तो चलते फटाफट से ट्रेनिंग ग्राउंड में। तो यार SNIPER मास्टर करना है तो यार ड्रिल तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि यार विदाउट प्रैक्टिस आप SNIPER को मास्टर बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो। सो यार देखो जो यार ये मैं ड्रिल बता रहा हूँ, देखो यार पहले आपको दो SNIPER लेनी है, एक में लगाना है एट एक्स, एक में लगाना है फोर एक्स, और सभी टारगेट पे एक एक करके एम इस तरह से करना है और टारगेट को हिट करना है। सेम ही आप अगर चीज़ें आप 10 मिनट के लिए प्रैक्टिस कर लेते हो तो आपका बैटल रॉयल में या अदर मोड्स में आपका एम काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगा और बंदे के ऊपर ही खुलने वाला है। और अगर आप इसका प्रैक्टिस एक हफ्ते तक कर लेते हो तो आपका एम ऑन पॉइंट होकर बंदे के हेड पे ज़्यादा चांसेस हो जाएगा खुलने का। बाकी यार बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ में। तो यार सेकंड पॉइंट में बात करने वाले हैं, SNIPER यूज करते टाइम आपको यार मूवमेंट बहुत फास्ट देना होता है। मैं यार एम करते टाइम की मूवमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, मगर अगर आपने एक बुलेट फायर कर दिया या तो तुरंत अपनी लोकेशन चेंज कर लो या फिर जिगल देते हुए आप एम का प्रैक्टिस भी कर सकते हो। मे बी वो बहुत ज़्यादा हार्ड होगा, पर अगर आप प्रैक्टिस करते रहते हो तो यार आपको इसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाली है। क्योंकि अगर आप एक जगह से स्नाइपिंग करते रहोगे तो यार बंदे को आपकी लोकेशन पता चल गई तो आपको इजीली टेक डाउन कर लेगा, क्योंकि आपके पास होने वाला SNIPER अगर आपने हेडशॉट नहीं मारा तो वो बंदा नॉक नहीं होगा और आपको इजीली टेक डाउन कर लेगा, ध्यान रखना। बाकी बढ़ते हैं पॉइंट नंबर थ्री की तरफ। नंबर थ्री में उन बंदों के बात, बारे में बात करने वाले हैं जिनके यार क्लोज में स्नाइपिंग करने की आदत होती है। तो यार देखो यार मैं खुद क्लोज में स्नाइपिंग करता हूँ, पर यार मेरी स्नाइपिंग ठीक ठाक हो चुकी है कि मैं क्लोज में बंदे को मार सकता हूँ। सो यार एक कॉन्फिडेंस लेवल भी बूस्ट हो चुका है कि मैं क्लोज में भी SNIPER चला सकता हूँ। पर यार आपको शुरू में इस चीज़ को अवॉइड करना है, क्योंकि यार मैं बहुत टाइम से स्नाइपिंग कर रहा हूँ तो यार मुझे आदत हो चुकी है क्लोज में स्नाइपिंग करने की। मैं अगर एक बुलेट बंदे को मार देता हूँ उसके बाद मैं तुरंत से गन स्विच करके ऑटो गन पे आ जाता हूँ और उस बंदे को टेक डाउन कर लेता हूँ। क्योंकि यार ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने एक बुलेट मार दिया तो यार सारी बुलेट्स आप उस, उसको SNIPER से फिनिश करने की कोशिश करो, इसमें आप खुद भी डाउन हो सकते हो और वो बंदा भी हो सकता है, लेकिन यार मोस्ट ऑफ द चांस में आप ही मरने वाले हो। सो यार अगर आपको क्लोज में स्नाइपिंग को इंप्रूव करना है तो यार चलते हैं फटाफट से ट्रेनिंग ग्राउंड में, उसके बारे में मैं आपको ड्रिल बता देता हूँ। देखो इसकी एक ही ड्रिल होने वाली है, हाँ मैं यार एक ही ड्रिल बताऊंगा दोनों चीज़ों की, जिससे आपकी SNIPER काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगी, जो कि आप स्क्रीन पे देख ही पा रहे हो। जंप एंड शूट के साथ इजीली यार आप किसी भी टारगेट को हिट कर सकते हो, क्योंकि यार आपको जंप करते टाइम इतना टाइम मिल जाता है कि अपने आप एम को सेट कर सकते हो और बंदा भी आपको इजीली टेक डाउन नहीं कर पाने वाला है, क्योंकि अगर आप जंप कर रहे हो तो बंदे को आपके ऊपर बार बार एम करना पड़ेगा और इतना ईजी नहीं होता मूवेबल टारगेट को मारना। तो यार अगर आप में शूट की प्रैक्टिस कर लेते हो तो आपका इजीली यार बहुत ज़्यादा खतरनाक तरीके से बूस्ट होने वाला है क्लोज रेंज में स्नाइपिंग। मैं खुद इसी चीज़ की प्रैक्टिस करता हूँ, तभी तो मेरा SNIPER ठीक ठाक हो चुका है क्लोज रेंज में। मैं भी यार मास्टर कर लूँगा कुछ दिनों के अंदर में। जो भी मैं ड्रिल बता रहा हूँ इनका यार आपको ड्रिल ही प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, क्योंकि यार SNIPER विदाउट प्रैक्टिस आप मास्टर नहीं कर सकते हो। क्योंकि यार कितना भी कितना भी आप बैटल रॉयल खेल रहे हो, बैटल रॉयल में यार बूस्ट होता है, ये नहीं मानता मैं कि बूस्ट नहीं होता है, पर यार उस लेवल पर नहीं होता, आपको यार प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा। इस लास्ट पॉइंट में बात करने वाले ईगो के ऊपर, तो यार ईगो किस वे में बोल रहा हूँ मैं समझा देता हूँ आपको। सामने आपके SNIPER होता है, आप भी SNIPER ले घूम रहे होते हो, तो आप उससे यार अपने मन में ही कमिट कर लेते हो कि यार मैं उसको SNIPER से ही मारूंगा। सो यार इस चीज़ को छोड़ दो, क्योंकि कई बार क्या होता है सामने एक अच्छा SNIPER आ जाता है और वो आपको टेक डाउन कर लेता है। सर अगर आप फाइट नहीं हारना चाहते हो तो यार ऑटो गन पे स्विच हो जाओ तुरंत से, क्योंकि क्या मतलब है यार वो बंदा आपको हेडशॉट चिपका के चले जाए और आपका ईगो धरा का धरा रह जाएगा। आप में इतना ईगो है कि भाई आप उसको लिटरली आप उसको सच में मार सकते हो SNIPER से, आपका एम इतना ज़्यादा परफेक्ट हो चुका है, तो ये आप क्लोज में स्नाइपिंग को ट्राई करो, नहीं तो यार इसको इग्नोर भी कर सकते हो, क्योंकि इतना ज़रूरी नहीं है क्लोज में स्नाइपिंग को ट्राई करना। आप नॉक भी हो सकते हो और आपने अपनी टीम को खतरे में डाल सकते हो। इससे बढ़िया यही होगा यार क्लोज में स्नाइपिंग हो सके तो उसको अवॉइड करो, नहीं तो यार कई चांस में आपको करनी ही पड़ सकती है। जैसे इस सामने देख ही सकते हो, मेरे सामने एम के आर था, अगर मैं ऑटो गन से ट्राई करता मे भी मैं मर सकता था। तो यहाँ पर मेरा एक हेडशॉट लग जाता है तुक्के में और मैं उस बंदे को इजीली टेक डाउन कर लेता हूँ। सो यार यहीं तक था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, बाकी यार इसका सेकंड पार्ट मैं जल्दी लेके आऊंगा, इसलिए यार जो भी चैनल पर न्यू हो सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं मिलता हूं आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए keep grinding, bye bye guys.